परमात्मने नमः। श्रीमद्भगवद्गीता दूसरा अध्याय, श्लोक संख्या इकतालीस। भगवान कृष्ण कर्म योग का महत्व बतलाकर अब उसके आचरण की विधि बतलाने के लिए पहले उस कर्म योग में परम आवश्यक जो सिद्ध कर्म योगी की निश्चय आत्मिका स्थायी संबुद्धि है, उसका और कर्म योग में बाधक जो सकाम मनुष्यों की भिन्न भिन्न बुद्धियाँ हैं, उनका भेद श्री अर्जुन को समझाते हैं। व्यवसाये आत्मिका बुद्धि एकः कुरु नंदना बहुशाखा हिनन्ताश्च बुद्धयो व्यवसायिनाम। इस प्रकरण में जगह जगह इसी अर्थ में बुद्धि शब्द का प्रयोग हुआ। वह बुद्धि एक ही है, यह कहकर यह भाव दिखलाया कि इसमें केवल मात्र एक सच्चिदानंद परमात्मा का ही निश्चय रहता है। नाना भोग और उनकी प्राप्ति के उपायों को इसके निश्चय में स्थान नहीं मिलता। इसी को स्थिर बुद्धि और समबुद्धि भी कहा जाता है। इस प्रकार कर्म योगी के लिए अवश्य धारण करने योग्य निश्चय आत्मिका बुद्धि का और त्याग करने योग्य सकाम मनुष्यों की बुद्धियों का स्वरूप बतलाकर सकाम भाव को त्याज्य बतलाने के लिए सकाम मनुष्यों के स्वभाव, सिद्धांत और आचार व्यवहार का वर्णन भगवान कृष्ण यहाँ करते हैं। यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्ते विपश्चिता वेदवादरता पार्थ नान्यद स्थिति वादिना कामात्माना स्वर्गपरा जन्म कर्म फलप्रदां क्रिया विशेष बहुलाम भोगै ऐश्वर्य गतिं प्रति भोगै ऐश्वर्य प्रसक्तानां तया उपहृत चेतसां व्यवसाये आत्मिका बुद्धि समाधौ न विधीयते। हे अर्जुन, जो भोगों में तन्मय हो रहे हैं, जो कर्म फल के प्रशंसक वाक्यों में ही प्रीति रखते हैं, जिनकी बुद्धि में स्वर्ग ही परम प्राप्य वस्तु है और जो स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है, ऐसा कहने वाले वे अविवेकी जन इस प्रकार की जिस पुष्पित यानी दिखाऊ शोभायुक्त वाणी को कहा करते हैं, जो कि जन्म रूप कर्म फल देने वाली एवं भोग तथा ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए नाना प्रकार की बहुत सी क्रियाओं का वर्णन करने वाली है, उस वाणी द्वारा जिनका चित्त हर लिया गया है, जो भोग और ऐश्वर्य में अत्यंत आसक्त है, उन पुरुषों की परमात्मा में निश्चय आत्मिका बुद्धि नहीं होती।
यहाँ काम शब्द भोगों का वाचक है। उन भोगों में अत्यंत आसक्त होकर उनका चिंतन करते करते जो तन्मय हो जाते हैं, जो उनके पीछे अपने मनुष्यत्व को सर्वथा भूले रहते हैं, ऐसे भोगासक्त मनुष्यों का वाचक कामात्मना पद है। वेदों में इस लोक और परलोक के भोगों की प्राप्ति के लिए बहुत प्रकार के भिन्न भिन्न काम्य कर्मों का विधान किया गया है और उन कर्मों के भिन्न भिन्न फल बतलाए गए हैं। वेद के उन वचनों में और उनके द्वारा बतलाए हुए फल रूप भोगों में जिनकी अत्यंत आसक्ति है, उन मनुष्यों का वाचक यहाँ वेदवादरता पद है। वेदों में जो संसार में वैराग्य उत्पन्न करने वाले और परमात्मा के यथार्थ स्वरूप का प्रतिपादन करने वाले वचन हैं, उनमें प्रेम रखने वाले मनुष्यों का यहाँ वेदवादरता पद नहीं है, क्योंकि जो उन वचनों में प्रीति रखने वाले और उनको समझने वाले हैं, वे ये नहीं कहते कि स्वर्ग प्राप्ति ही परम पुरुषार्थ है, इससे बढ़कर कुछ है ही नहीं। वेदवादरता पद उन्हीं मनुष्यों का वाचक है जो इस रहस्य को नहीं जानते कि समस्त वेदों का वास्तविक अभिप्राय परमात्मा के स्वरूप का प्रतिपादन करना है। वेदों के द्वारा जानने योग्य एक परमेश्वर ही है और इस रहस्य को ना समझने के कारण ही जो वेदोक्त सकाम कर्मों में और उनके फल में आसक्त हो रहे हैं, जो स्वर्ग को ही परम प्राप्य वस्तु समझते हैं, जिनकी बुद्धि में स्वर्ग से बढ़कर कोई दूसरी वस्तु नहीं है और जो अविवेकी जन भोगों में ही रचे पचे रहते हैं, उनकी दृष्टि में स्त्री पुत्र धन मान बड़ाई प्रतिष्ठा आदि इस लोक के सुख और स्वर्ग आदि परलोक के सुखों के अतिरिक्त मोक्ष आदि कोई वस्तु है ही नहीं जिसकी प्राप्ति के लिए चेष्टा की जाए। स्वर्ग की प्राप्ति को ही वे सर्वोपरि परम ध्येय मानते हैं और वेदों का तात्पर्य भी वे इसी में समझते हैं। वे इसी सिद्धांत का कथन एवं प्रचार भी करते हैं। यही भाव नान्यद स्थिति वादिना इस विशेषण से व्यक्त किया गया। उनको विवेकहीन कहकर भगवान ने यह भाव दिखलाया, यदि वे सत्य असत्य वस्तु का विवेचन करके अपने कर्तव्य का निश्चय करते तो इस प्रकार भोगों में नहीं फंसते। अतएव मनुष्य को विवेकपूर्वक अपने कर्तव्य का निश्चय करना चाहिए। इस प्रकार भोग और ऐश्वर्य में आसक्त सकाम मनुष्यों में निश्चय आत्मिका बुद्धि ना होने के बाद कहकर अब कर्म योग का उपदेश देने में, देने के उद्देश्य से पहले भगवान अर्जुन को भोग और ऐश्वर्य में आसक्ति से रहित होकर स्वभाव से संपन्न होने के लिए कहते हैं।
त्रैगुण्य विषया वेदा नेत्रयी गुणयो भवार्जुना निर्द्वंदो नित्य सत्वस्थो निर्योगक्षेम आत्मवान। हे अर्जुन, वेद उपर्युक्त प्रकार से तीनों गुणों के कार्य रूप समस्त भोगों एवं उनके साधनों का प्रतिपादन करने वाले हैं, इसलिए तू उन भोगों एवं उनके साधनों में आसक्तिहीन, हर्ष शोक आदि द्वंद्वों से रहित, नित्य वस्तु परमात्मा में स्थित योगक्षेम को ना चाहने वाला और स्वाधीन अंतःकरण वाला हो। सत्व रज तम इन तीनों गुणों के कार्य को त्रैगुण्य कहा जाता है। समस्त भोग और ऐश्वर्यमय पदार्थों तथा उनकी प्राप्ति के उपायभूत समस्त कर्मों का यहाँ त्रैगुण्य शब्द इस्तेमाल किया गया है। उन सब का अंग प्रति अंग सहित जिनमें वर्णन हो उन्हें त्रैगुण्य विषया कहा जाता है। यहाँ वेदों को त्रैगुण्य विषया बतलाकर यह भाव दिखलाया कि वेदों में कर्मकांड का वर्णन अधिक होने के कारण वे त्रैगुण्य विषय हैं। तीनों गुणों के कार्य रूप इस लोक और परलोक के समस्त भोगों में तथा उनके साधनभूत समस्त कर्मों में ममता, आसक्ति और कामना से सर्वथा रहित हो जाना ही नित्रैगुण्य होना है। यहाँ स्वरूप से समस्त कर्मों का त्याग कर देना नित्रैगुण्य होना नहीं है, क्योंकि स्वरूप से समस्त कर्मों का और समस्त विषयों का त्याग कोई भी मनुष्य नहीं कर सकता। यह शरीर भी तो तीनों गुणों का ही कार्य है, जिसका त्याग बनता ही नहीं। इसलिए यही समझना चाहिए कि शरीर में और उसके द्वारा किए जाने वाले कर्मों में और उनके फल रूप समस्त भोगों में अहमता, ममता, आसक्ति और कामना से रहित होना ही यहाँ निस्त्रय गुण्य अर्थात तीनों गुणों के कार्य से रहित होना है। सुख दुख, लाभ हानि, कीर्ति अकीर्ति, मान अपमान और अनुकूल प्रतिकूल आदि परस्पर विरोधी युग्म पदार्थों का नाम द्वंद्व है और इन सब के संयोग वियोग में सदा ही सम रहना, इनके द्वारा विचलित या मोहित ना किया जाना अर्थात हर्ष शोक, राग द्वेष आदि से रहित रहना ही इनसे रहित होना है। सच्चिदानंद घन परमात्मा ही नित्य सत्व सत्य वस्तु है। अतएव नित्य अविनाशी सर्वज्ञ परम पुरुष परमेश्वर के स्वरूप का नित्य निरंतर चिंतन करते हुए उनमें अटल भाव से स्थित रहना ही नित्य वस्तु में स्थित होना है।
इंद्रियों के सहित अंतःकरण और शरीर का वाचक यहाँ आत्मा पद है। मन, बुद्धि और इंद्रियां जब तक मनुष्य के वश में नहीं हो जाते, उसके अपने नहीं बन जाते, उसके शत्रु बने रहते हैं, तब तक वह आत्मा नहीं है। अतएव जिसने अपने मन, बुद्धि और समस्त इंद्रियों को भली प्रकार वश में कर लिया है, उसको आत्मवान यानी आत्मा वाला कहना चाहिए। जिसके मन, बुद्धि और इंद्रियां वश में किए हुए नहीं हैं, उसको समत्व योग का प्राप्त होना अत्यंत कठिन है। और जिसके मन, बुद्धि और इंद्रियां वश में हैं, वह साधन करने से सहज में ही समत्व योग को पा सकता है। इसलिए भगवान ने यहाँ अर्जुन को आत्मवान होने के लिए कहा है। इस प्रकार दूसरे अध्याय का पैंतालीसवां श्लोक समाप्त हुआ। हरि ओम तत्सत।